कर सकते हैं कर सकते हैं। रिसेंटली मैंने इस एयर फ्रायर का एक साथ एक ही टाइम पर।
हेलो जी, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सब? और एक बार फिर से वेलकम आपके अपने चैनल में। तो जी शाम का वीडियो है, शाम से कल रात का वीडियो जो है मैंने शाम से ही जो है वो स्टार्ट करा था। तो दिन है शुक्रवार का, तारीख है तीन मई, करीबन सात तो जो है वो बज गए होंगे। दिया बाती करके मैं लग गई हूँ खाना बनाने में। और आज हस्बैंड की इच्छा थी कि मैं कुकिंग करूँ, लेकिन आ, <laughs> मैं कहा नहीं मैं कर लेती हूँ, बस थोड़ी सी जो है वो कभी कभी इस तरह जो है वो हेल्प हो जाती है उनकी, कभी कभी इच्छा जागृत होती है ना अंदर से। तो हस्बैंड जो है वो कुकिंग कर रहे हैं, मतलब हेल्प ही कर रहे हैं मेरी, और यहाँ पर दही तड़का जो है वो बना रहे हैं। तो उनको ना एक्सपेरिमेंट करने में बड़ा मज़ा आता है, कुछ ना कुछ यूट्यूब से या शॉर्ट्स वीडियोस में या फेसबुक से कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं, देखते रहते हैं, तो उनको एक्सपेरिमेंट करने में बड़ा मज़ा आता है। तो बोले कि नहीं दही तड़का बनाऊँगा, पहले भी बनाया, बहुत अच्छा जो है वो बनता है। तो जी दही तड़का हमारा रेडी है। और किस किस को पसंद है, कौन कौन बनाता है ज़रूर बताना, और साथ में वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को जो है वो सब्सक्राइब कर देना, ढेर सारा प्यार देना वीडियोस को। क्योंकि आज मैं आप लोगों के साथ एक जादुई चीज़ शेयर करने वाली हूँ। ये है अगारो की Multi cook kettle. जी हाँ, फर्स्ट टाइम मैंने इस तरह की चीज़ जो देखी है तो सोचा आप लोगों के साथ जो मैं शेयर कर देती हूँ। भाई मुझे देखा तो मज़ा आ गया। और ये इतनी चौड़ी है ना बहुत ज़्यादा, और इसका अंदर का जो स्टील है वो तीन सौ चार की क्वालिटी का है, मतलब ये वाला स्टील जो है कभी भी ख़राब नहीं होता। अंदर लेवल मेंशन है मिनिमम और मैक्सिमम के, और बाहर भी लेवल मेंशन है कि आप किस लेवल पे इसको जो है वो चलाना चाहते हो। ये ऊपर का बास्केट है, इसका वो ढक्कन है जिसमें स्टीम भी क्रॉस होती है। उसके साथ साथ ये इस तरह की चीज़ें जो है मिलती हैं जो अलग अलग खाना बनाने में आपकी हेल्प करती हैं। आप जो है ढोकला बना सकते हो, केक बना सकते हो, वेजिटेबल स्टीम करके खा सकते हो, आ, कोई भी दाल बना सकते हो, चावल बना सकते हो, जिसको भी स्टीम करके खाने की आदत है तो वो आ, ये कैटल जो है उनके लिए बहुत ही अच्छी है। तो इस तरह आप केक या ढोकला जो है वो रख के बना सकते हो। और ये आ, अंडे वगैरह उबाल कर जो खाते हैं उनके लिए है। तो हम लोग अंडे तो नहीं खाते हैं, लेकिन आपको उनके साथ में जो है वो शेयर कर रही हूँ। और ये वाली बास्केट जो स्टीम बास्केट है, तो ये Multi cook है, इसकी जो है वारंटी दो साल की होती है। और साथ साथ में अगर आप विद इन थर्टी डेज इसको रजिस्टर करते हैं तो छः महीने की वारंटी आपकी एक्सटेंड हो जाती है। तो फटाफट से मैं बहुत सारी चीज़ें आपके साथ जो है बनाकर शेयर कर देती हूँ। इसमें अलग अलग लेवल जैसे मैंने कहा था कि मेंशन है, तो अपनी कुकिंग के हिसाब से अपना लेवल कम या ज़्यादा जो है वो कर सकते हैं, स्टीम बढ़ा घटा जो है वो सकते हैं। तो मैं यहाँ पर बच्चों के लिए जो है वो बना रही हूँ मैगी। और इसमें जो है आप मतलब पानी भी उबाल सकते हो, चाय बना सकते हो, कॉफ़ी बना सकते हो, और दाल चावल मैगी और पास्ता, मैक्रोनी, कोई भी चीज़ जो है वो बना सकते हो। जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि Multi cook kettle है, इसमें ढेरों वैरायटी जो है वो बनकर रेडी हो जाती है और मुझे बहुत बहुत ज़्यादा अच्छी लगी है। इतने टाइम से मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। आप लोगों के भी बहुत सारे कमेंट आए हैं कि ये केटल कहाँ से ली है, तो अमेज़ोन से ली है, अगारो की ये केटल है और बहुत बहुत मुझे तो सच में बहुत अच्छी लगी। तो यहाँ मैक्रोनी जो है मैं बच्चों के लिए जो है बना रही हूँ, उबालने के लिए मैंने रख दिया है। और रियली में इतनी अच्छी केटल है ना, बहुत ही कम टाइम में एक अच्छी कुकिंग जो है वो तैयार जो है हमारी हो जाती है, एक अच्छा खाना बनकर जो है वो रेडी हो जाता है। दाल बना रही हूँ, मैक्रोनी बना लिया पास्तों के बच्चों के लिए मैंने, और वेजिटेबल्स जो जो अपना वेट लॉस कर रहे हैं या अंडे वगैरह खाने के शौकीन होते हैं, अलग से कोई और इंस्ट्रूमेंट खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप जो है इस तरह की कैटल जो है Multi cook kettle Agaro की ले सकते हो, इतने अफोर्डेबल प्राइस में मिल रही है ना ये, बहुत बहुत ज़्यादा। तो यहाँ पर मैं बच्चों के लिए ढोकला बना रही हूँ और पानी मैंने डाल दिया और ये वाला जो इंस्ट्रूमेंट आप देख रहे हैं ना, ये वाला जो मैंने इसके अंदर रख दिया और इसको प्री हीट करने के लिए छोड़ दिया है। तब तक बैटर हमारा रेडी मैंने कर लिया है। हर चीज़ को बनाने के लिए सबसे पहले एक बार जैसे केक बना रहे हैं, बेक कर रहे हैं, आप कुछ ढोकला बना रहे हैं, तो इसको ना प्री हीट करने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर ढोकला हमारा बीच में एक बार चेक कर लेंगे नाइफ़ डालकर कि एकदम क्लियर हमारा नाइफ़ जो है वो निकल रहा है। तो इस तरह जो है वो चेक करना होता है। और ये देखिए इसकी शेप कितनी अच्छी आई है, बिल्कुल स्टार जो शेप होती है ना, और एक स्पॉन्जी सा ढोकला हमारा जो है वो हो गया है बनके रेडी। अब मैं अपने लिए वेट लॉस कर रही हूँ तो बास्केट जो है वो स्टीम वाली मैं यूज़ करने वाली हूँ। इसमें आप मोमोज़ बना सकते हो, वेजिटेबल जो है वो अलग अलग स्टीम करके जो है वो जो वेट लॉस कर रहे हैं वो जो है वो खा सकते हैं। लिंक मैंने इसका ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया, मस्ट मस्ट बाय प्रोडक्ट है भाई, मुझे बहुत अच्छी लगी और करीबन जो है पंद्रह बीस दिन से मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। और इतना और पाँच मिनट में ये देखिए मैंने अभी कट करके दिखाया आपको आलू, पाँच मिनट में मेरे ये सब्जी बॉयल वेजिटेबल रेडी हो गई। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन, मस्ट बाय प्रोडक्ट है, अमेजोन से लिया है। और कल के वीडियो की मैं सच बताऊँ ना, मेरा मूड एकदम जो है इतना डाउन हो गया है, मैं क्या बताऊँ, मुझे पता नहीं यूट्यूब को कुछ हो गया है या आप लोगों ने वीडियो नहीं देखा है। सच कहूँ तो इतने दिन से इतने अच्छे से वीडियोज़ जो है आप लोग देख रहे थे, वीडियोज़ शेयर कर रहे थे, लेकिन कल का वीडियो जो गया है ना, तो कल के वीडियो में व्यूज़ जो है बहुत बहुत ही ज़्यादा जो है वो कम आए हैं। तो जिसकी वजह से ना मुझे आज मतलब थोड़ा सा ना वो होता है ना कि मोटिवेशन डाउन हो जाता है। व्यूज़ अच्छा आता है तो मोटिवेशन जो है वो रहता है कि हाँ मुझे कल वीडियोस जो है वो देखना है, आप लोग वेट कर रहे हो। वेट तो आप डेली करते हो, लेकिन फिर भी मे बी शायद कई ऑडियंस बिजी है या फिर आप लोग शेयर नहीं कर पाए ज़्यादा, पता नहीं क्या था। तो व्यूज़ उस पर ना बहुत बहुत मतलब हद से मुझे, मुझे उम्मीद नहीं थी इतने कम व्यूज़ जो है उस वीडियो पे आए हैं। तो रिक्वेस्ट है शेयर कर देना वीडियो को।
और अब मैं मिल रही हूँ आपसे नेक्स्ट डे मॉर्निंग। और रात को मैंने अपना वो राजमा भिगोई थी और प्रोटीन जो होता है वो तो मैं भिगोती ही भिगोती हूँ। बीच में अभी कुछ दिन ना सब बीमार चल रहे थे तो मैंने इतनी हिम्मत थी नहीं, मतलब जो बन पड़ रहा था सिर्फ उतना ही कर रही थी, उससे ज़्यादा मैं नहीं कर रही थी। तो दोनों कुकर निकाल लिए और कुकर से याद आया, बहुत बार मेरे से पूछा जाता है कि आपके ये कुकर जो है कौन सी कंपनी के हैं, कि दोनों के दोनों कुकर जी मेरे इंडस वैली के हैं और दोनों के दोनों कुकर बहुत बहुत ज़्यादा जो है वो अच्छे हैं। इंडस वैली ब्रांड से मैंने लिए हैं, बहुत हैवी है, बहुत लगातार मैं इनको मैं यूज़ कर रही हूँ कितने लंबे टाइम से, बहुत सारे सब्सक्राइबर देख भी रहे हैं। मैं कोई भी अगर प्रोडक्ट जो है मैं ख़रीद रही हूँ या मुझे कोई स्पॉन्सर मिल रहा है, अगर अच्छा है तो वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ और डेली बेसिस पे ऐसा उसका मैं यूज़ करती हूँ। ऐसा नहीं है कि मैंने उसका वीडियो बना के रख दिया और मैं उसको यूज़ नहीं कर रही हूँ। तो इसका यहाँ पे थोड़ा सा नट ढीला हो गया था, तो ये छोटे मोटे काम जो है वो मैं कर लेती हूँ। और सारे ही प्रोडक्ट जो है जितने भी मैं जो मेरे पास आता है ना कि मान लो स्पॉन्सर भी आया है तो अगर वो अच्छा नहीं है तो मैं मना कर देती हूँ, मैं इसका वीडियो नहीं बनाऊँगी, आप अपना प्रोडक्ट वापस ले लीजिए, मुझे अच्छा नहीं लगा। मैं कुछ दिन उसको यूज़ करके, मान ले किसी प्रोडक्ट को मैंने यूज़ करा है, दस दिन यूज़ करा है, पंद्रह दिन यूज़ करा है, एक हफ्ता यूज़ करा है, मुझे उसको आ, मतलब मेरे को वो पर्पज़फुल लग रहा है कि हाँ कि इससे मुझे फ़ायदा हो रहा है, अगर मुझे हो रहा है तो आप लोगों को भी फ़ायदा होगा, तो वो मैं शेयर करती हूँ। और ये कुकर भी हैं, मतलब सारे इंडस वैली के हैं। अभी अभी मैंने जिसमें से राजमा ट्रांसफ़र करी वो भी पतीला इंडस वैली का ये, जो कि बहुत अच्छे हैं, खाना लगता नहीं है, काफ़ी हैवी मटेरियल से बने हुए हैं, एक तीन लीटर में, और ये गोल वाला जो है वो पाँच लीटर में, हांडी वाला जो है ना पाँच लीटर में, बहुत अच्छा स्टील का जो तीन सौ चार जो वाला स्टील होता है ना शायद वो वाला जो है, जंग वंग जो है वो लगता नहीं है। तो बच्चों का लंच वंच मैंने कर दिया है रेडी, और उसके बाद फिर मैंने किया आराम। और उसके बाद जो है थोड़ा सा नहा धो के दिन में क्या होता है ना कि कभी कभी जब मेरे पास टाइम होता है ना तो क्या होता है कि बहुत बार मतलब वीक में एक बार तो एक ऐसा बन ही जाता है, हफ्ते या दस दिन में एक बार टाइम निकाल के किचन को दोबारा सेट जो है वो करना पड़ता है। अभी पीछे मैंने जब ग्रोसरी शॉपिंग करी थी ना तब मैंने किचन को सेट करा था, उसके बाद जो है दस पंद्रह दिन से अभी मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा था, बीच में बीमार हो गए थे, तो अभी आज मेरे पास टाइम था। क्योंकि क्या होता है ना एक बार हम सेट करते हैं तीन चार दिन के बाद जो है, क्योंकि हम तो यूज़ करते हैं तो वो सामान प्रॉपर जगह पे मैं जो है वो रख देती हूँ, लेकिन बच्चे या हस्बैंड होते हैं तो वो फिर जो है वो प्रॉपर जगह पे रखते नहीं, सामान इधर से उधर हो जाता है। तो वो जब सामान प्रॉपर जगह पे रखा रहता है, चाहे वो बच्चों के टिफ़िन है, पानी की वाटर बॉटल है, तो इसमें ना क्या होता है कि मुझे सारा सामान जो है वो आसानी से मिल जाता है, मैं ऑर्गेनाइज़ करके रखती हूँ। अगर नहीं ऑर्गेनाइज़ होता तो मुझे मिलता भी नहीं है, मैं सच बताऊँ तो मुझे उसमें बहुत परेशानी होती है और टाइम भी वेस्ट होता है। और सुबह सुबह तो हर मम्मी को पता है, हर हाउसवाइफ को पता है, हर वर्किंग वुमन को पता है कि एक एक सेकंड जो है मेरा कितना कीमती, मतलब हर हाउसवाइफ का कितना कीमती जो है वो होता है, मेरा ही नहीं सबका इतना कीमती होता है। और यहाँ पे जो एक्स्ट्रा चीज़ें थी वो मैंने इसमें रख दी हैं। और ये मक्खन जो घी आप देख रहे हो, ये अलग से मैं इसलिए रखती हूँ क्योंकि मुझे और ये हस्बैंड को जो है वो डेली बेसिस पे चाहिए होता है, ये अलग से घी रखती हूँ मैं दिया दिए में डालने के लिए, जोत वगैरह लगाने के लिए। और नीचे वाला भी इतना डिसऑर्गेनाइज जो है वो हो गया था, समझ नहीं आ रहा था कि कैसे क्या कुछ करूँ। ये देखो बच्चे ही फैला देते हैं, वरुण कुछ नहीं करता है, हिमांक करता है अपने आप। ये टिफ़िन्स वगैरह ये, क्योंकि इसमें बहुत सारे टिफ़िन जो है ऑफिस के भी हैं, हस्बैंड कभी लंच वगैरह लेके जाते हैं तो उसके भी टिफ़िन है। और एक्स्ट्रा जो, अच्छा ये वाला टिफ़िन फोर वाला मैंने मंगाया था ना, तो इसका ढक्कन टूट गया। अगर अमेज़ोन वगैरह फ्लिपकार्ट पे मिलता है तो ढक्कन खाली ढक्कन ढक्कन जो है तो मुझे ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैंने देखा तो नहीं है, अगर किसी ने ख़रीदा है इस तरह तो वो भी मुझे ज़रूर बताना। तो इस तरह छोटी छोटी चीज़ें मैं ऑर्गेनाइज़ करके रख लेती हूँ ना। अभी ये येलो कलर के आप देख रहे हो ना, ये बनाना केस, ये भी मैं इस तरह रखती हूँ ताकि मुझे प्रॉपर मिल जाए। सिलिकॉन के ढक्कन जो मैंने मंगाए थे वो भी मैं यूज़ करती हूँ, तो वो भी मैंने एक छोटे से इसमें रखे हुए हैं। तो इस तरह मैं सारा सामान अच्छे से ऑर्गेनाइज, सुबह सुबह टिश्यू पेपर कई बार चाहिए होता है, क्योंकि रात को लंच बॉक्स जब मैं धोती हूँ ना, तो अगर मान लो मैंने अलग से टोकरी बा, बास्केट में रखे हैं ना, तो वो सूखे सुखाए मिल जाते हैं अच्छे से। अगर उसमें टोकरी में रखे रहते हैं तो एक आधी बार थोड़ा हल्का फुल्का गीलापन जो उस पर रहता है, तो टिश्यू पेपर वगैरह भी मुझे चाहिए होता है। और भी एक दो सामान जो होता है, अच्छा हाथ पोंछने वाले टॉवल्स वगैरह होते हैं, वो भी चाहिए होते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है फिर मुझे मतलब ये होता है कि हाथ में चाहिए ही चाहिए होते हैं। और ये देखो, ये मेरा इलेक्ट्रिक कुकर है जो मैं हमेशा यूज़ करती हूँ, तो इसका सारा सामान जो है वो जो बाहर रखा होता है वो सारा मैंने एक जगह सेट कर दिया ताकि जो है ये सामान जो है वो बिखरे ना, और एक जगह मुझे जब मैं इसमें चावल वगैरह बनाऊँ तो मुझे ये जो है वो आसानी से मिल जाए। और इसके मैं जो चावल बनाती हूँ ना, उसका टेस्ट एकदम डिफरेंट होता है, बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, मज़ा आता है। मतलब कुकर में बनाए चावल से तो बहुत ज़्यादा डिफरेंट होता है और मुझे सच में बहुत ज़्यादा जो है वो अच्छा लगता है। फ़िलहाल मैंने ये तीनों शेल्फ जो है, तीनों ड्रॉर्स जो है वो ऑर्गेनाइज़ करके रख दिया है। और उसके बाद जो साइड वाली तो डेली बेसिस पे होती है, क्योंकि एक में बड़े बर्तन होते हैं, एक में छोटे बर्तन होते हैं, एक में टिफ़िन्स वगैरह होते हैं, एक्स्ट्रा टिफ़िन मैंने साइड में कर दिए हैं। और अभी बाकी है कि क्योंकि डेली बेसिस पे बॉक्सेस वगैरह निकलते हैं ना, और मैं कई बार क्या होता है लक्ष्मण एक आधी चींटी आ जाती है तो लक्ष्मण रेखा लगानी पड़ती है। तो यहाँ पे ना एक दिन मैंने लक्ष्मण रेखा लगाई थी, अब लगाई है तो उसको साफ़ करना भी ज़रूरी है क्योंकि एक आधी चींटी आई होगी वो मर गई होगी। और लक्ष्मण रेखा को भी साफ़ करना ज़रूरी है क्योंकि ऐसा ना हो कि हिमांक जैसे कोई मतलब छोटा बच्चा है हिमांक जैसा घर में, तो हाथ लगाए और वो चाट ना ले, या फिर बच्चा है मुंह में गलती से हाथ चला जाए, तो वो वाली चीज़ जो है वो हो जाती है, तो उसको भी क्लीन करना ज़्यादा ज़रूरी है। और सारे बॉक्सेस वगैरह अभी मैं रख दूंगी और साथ साथ में ये भी चेक कर लूँगी किस किस में फिलिंग की ज़रूरत है और किस में फिलिंग की ज़रूरत नहीं है। तो जिसमें फिलिंग की ज़रूरत होगी तो मैं रात को जो है या जब भी मेरे को टाइम लगेगा मैं अच्छे से जो है वो, क्योंकि इस बार जो है ग्रोसरी आई थी कम से कम डेढ़ दो महीने की ज़रूर आई थी। और इस बार जो है दा चा वो जो मैं प्रोटीन वगैरह भिगोती हूँ ना, तो उसमें भी प्रॉपर पूरा जो है वो जाता है, तो उसमें पूरा लग रहा है। अदरवाइज़ इतनी दाल वगैरह है या फिर छोले हैं, राजमा है, काले चा काले जो छोले हैं मतलब वो सारी चीज़ें इतना यूज़ होती नहीं थी, कभी कभी यूज़ होती थी, तो इसलिए इस बार बहुत ज़्यादा यूज़ हो रही है। और ये वाला प्रोटीन इतना हेल्दी है ना कि क्या बताऊँ। और जो मेरा ये छोटा सा Kitchen है, ये अपने Kitchen को ऐसे ही मैं पूरा ऑर्गेनाइज़ करके रखती हूँ। जो डिब्बे खाली हो गए उनको साइड में धो धो के जो है वो रख देती हूँ। जो फिल करना है साथ साथ में कई चीज़ें मैं फिल भी करके रख देती हूँ। और बर्तन वगैरह मैं अगर सूख जाते हैं तो साथ साथ में टाइम से लगा के रख देती हूँ। और ऐसे ही मैं अपने छोटे से Kitchen को लास्ट में मैं आपको दिखाऊँगी सारे सेल्फ सारे ड्रॉर में जो है वो क्या क्या जो है वो रखा हुआ है। ऐसे ही जो है मैं रखती हूँ। हफ्ते में एक बार तो इसको अच्छे से ऑर्गेनाइज़ करके रखना पड़ता है। इसमें सारी एक्स्ट्रा चीज़ें हैं। इसके बाद इसमें टिफ़िन्स वगैरह जो हस्बैंड के हैं या टिश्यू पेपर और सारी चीज़ें, इसमें भी कुछ एक्स्ट्रा सामान है। इसमें बच्चों के टिफ़िन है। आप सोचोगे खोल कर क्यों रखे हुए हैं, क्योंकि क्या होता है ना, मैं ज़्यादा बंद करके रखती नहीं ताकि इसमें हवा पास होती रहे। कटलरी वगैरह इसमें रखा हुआ है, इसमें सारी छोटी प्लेट्स हैं। और बहुत सारे पूछते हैं कि आटा कहाँ रखते हो, तो इसमें आटा था। और यहाँ पे मिक्सर जूसर वगैरह सारी चीज़ें रखी हुई हैं। यहाँ पे एक्स्ट्रा सामान है बच्चों के कुछ खाने का। और ये मेरी गैस है और यहाँ पे छोटे मोटे मसाले जो है वो रहते हैं, वो रखे हुए हैं। अभी वीडियो का एंड कर लेते हैं, यहीं पे मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। जो फर्स्ट टाइम विजिट करा लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब।